आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल Sea News के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
आगरा के माध्यमिक विद्यालय खुल चुके हैं। स्कूलों में रौनक लौटी है। बच्चे स्कूल में आकर खुश हैं तो गुरुजनों की खुशी भी देखते ही बन रही है। नगर निगम इंटर कॉलेज में करीब पांच माह बाद स्कूल पहुंचे बच्चे पढ़ाई के बाद खेल के मैदान में भी हाथ दिखाते हुए नजर आए।
यूं तो मार्च दो हज़ार बीस से ही स्कूलों के ताले बंद थे, लेकिन पिछले पाँच महीने से कोई भी स्कूल नहीं खुला था क्योंकि कोरोना की दूसरी लहर का प्रकोप था। अब जब स्कूल खुले हैं तो आपको चहल पहल दिखेगी, बच्चे यहाँ क्लासेज में दिखेंगे, कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करते हुए दिखेंगे। इस समय हम आ, नगर निगम इंटर कॉलेज ताजगंज में है और यहाँ अनुशासन के लिए ये कॉलेज हमेशा से जाना जाता है। आप देख सकते हैं ये वो कोर्ट है जहाँ वॉलीबॉल और बास्केटबॉल के यहाँ नेशनल स्तर के खिलाड़ी तैयार होते हैं और जैसे ही स्कूल खुले तो ये बच्चे यहाँ आए हैं और इन खेल की जो गतिविधियाँ हैं उनमें भाग ले रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये लोग जो घरों में कैद थे तो किस तरह से सरकार आने के लिए आ, स्कूल खोले तो ये स्कूल पहुँचो और जैसे ही घोषणा हुई तो यहाँ आपको दिखेगा। चूँकि अभी इस समय दोपहर का समय है और स्कूल अभी अभी छूटा है, पचास फीसदी जो उपस्थिति यहाँ होनी चाहिए थी, फिलहाल दूसरा दिन है तो कम बच्चे आए हैं, लेकिन बच्चे चले गए हैं। लेकिन जब स्कूल छूटते ही बच्चे हमेशा की तरह अपनी खेल की गतिविधियों में हैं। तो हम इन्हीं बच्चों से जानेंगे कि आखिर वे कैसा महसूस कर रहे हैं। क्या नाम है तुम्हारा?
रोहित कुमार।
रोहित, लगभग पाँच महीने बाद आज स्कूल आए हो आप, इस क्लासेस में पढ़े भी होगे और फिर खेल के मैदान में हो, तो कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है, घर पे बैठे थे, आज बहुत दिन बाद आए हैं अब स्कूल में तो अच्छा लग रहा है।
तो इतने सारे दिन घर पर रहे होगे तो मम्मी पापा की डांट भी खाई होगी, क्योंकि मोबाइल मोबाइल और घरों में कोई शैतानियाँ करना।
जी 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 डांट खाई थी। जी।
अब अब कैसा लग रहा है?
अच्छा लग रहा है काफ़ी स्कूल आते।
इन पाँच महीने का जो समय था वो किस तरीके से व्यतीत किया?
सर घर पे पढ़ाई करी सर हमने सर, और मोबाइल से बहुत सी चीज़ें देखी सर, सीखी सर। लेकिन सर स्कूल में आके सर अलग ही लगता है सर, बहुत बढ़िया लगता है सर।
बेटा आज दू, दूसरा दिन है, आप आज पहले दिन आए हो लगातार दूसरे दिन से आ रहे हो?
सही, हम पहले दिन से आ रहे हैं।
तो कैसा लगा स्कूल में, क्या पढ़ाई हुई आज?
आज सही पढ़ाई तो हुई थी, आज अच्छी लगा था पढ़ाई करके।
क्या नाम है तुम्हारा?
सर गोविंद त्रिपाठी।
त्रिपाठी जी, आप ये टी शर्ट पहने हो, आज ड्रेस में नहीं आए हो?
सर ड्रेस पहने थे, लेकिन अभी गेम का पीरियड है पढ़ाई के बाद, इसलिए हम गेम खेल रहे हैं बास्केटबॉल।
अच्छा, पढ़ाई के साथ स्कूल में आकर कैसा लगा है? आप इस कोर्ट में हो, गेम्स के भी खेल रहे हो,
सर बहुत अच्छा लगा है, पढ़ाई में भी मन लगा था। उसके बाद सर हम खेल रहे हैं अभी, खेल में भी मन लगा है सर पढ़ाई के।
तो ये तो बच्चों की बातें हैं। अब गुरुजन से भी बात कर लेते हैं कि आ, उनका लगातार स्कूल में आना जारी था, सुबह उनकी दिनचर्या वही है, लेकिन अब जब बच्चे दिखे हैं पाँच महीने बाद तो वो कैसा महसूस कर रहे हैं?
एक्चुअल वास्तविकता तो ये है कि जब ये कल से बच्चे हमारे क्लासों में आए हैं तो विद्यालय में एक अजीब सी रौनक सी दिखाई दे रही है। अभी तक हम आते थे, शासन के आदेश थे, पूरा स्टाफ आता था, हम लोग बैठे रहते थे, अपने बाकी की और काम करते रहते थे, ऑफिस के रजिस्टर को मेंटेन करते रहते थे। लेकिन जब कल से बच्चे आना शुरू हुए और ख़ास तौर से हमारे स्पोर्ट्स के बच्चे जब आए, इनको इतना आनंद आया, इनको चैन नहीं पड़ते थे। डेली फ़ोन करते थे कि सर आ जाएं, सर आ जाएं, मुझे गेम खेलना गेम खेलना। और आज जैसे ही आए तो ये हर घंटे में हमारे पास न्यूज़ आती थी कि सर हम किस घंटे में स्पोर्ट्स खेलें, किस घंटे में स्पोर्ट्स खेलें। और स्कूल ख़त्म होने के बाद अब कुछ टीम बच्चे जो आए हैं ये अपने खे, खेल में ऐसे मस्त हैं। देखिए कितना टाइम हो रहा और धूप भी हो रही है, लेकिन इनको कोई महसूस नहीं हो रहा कि इतने दिन बाद इनको मौका मिला और ये एकदम से बड़े प्रफुल्लित मन से बच्चे सब एकदम खुश हैं विद्यालय आने के लिए।
सर, आप नगर निगम इंटर कॉलेज के प्रिंसिपल हैं, पाँच महीने तक पूरा स्टाफ यहाँ आया, मैंने खुद देखा है, मैं इधर से ही गुजरता हूँ। अब दो दिन से बच्चे आ रहे हैं तो कैसा महसूस आप कर रहे हैं?
अरे अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है। स्कूल में बच्चे आ रहे हैं, बच्चे नहीं है तो कुछ नहीं है, बच्चों से हमारा रोजगार चलता है। बहुत अच्छा लग रहा है।
तो सर, किस तरीके का कोरोना प्रोटोकॉल का पालन यहाँ कराया जा रहा है? जैसे सुबह बच्चे आते हैं।
देखो, सुबह सुबह उनका तापमान चेक होता है, कमरे सैनिटाइज किए जाते हैं, मास्क ज़रूरी है, प्रोटोकॉल में ये सब चीज़ आती है।
अच्छा, सोशल डिस्टेंसिंग का तो क्योंकि बच्चे हैं, इसकी स्ट्रेंथ आठ सौ नौ सौ बच्चों की है, अभी कम बच्चे आ रहे होंगे तो वो कोई इश्यू नहीं होगा।
नहीं ना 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 अभी कम बच्चे कम बच्चे आ रहे हैं, इसलिए सोशल डिस्टेंस से बैठते हैं।
लेकिन जब बच्चे पूरी स्ट्रेंथ में आएंगे, क्योंकि तेईस से कक्षा छः से आठ तक स्कूल खुलेंगे, फिर स्ट्रेंथ बढ़ेगी, तो क्या डबल शिफ्ट में पढ़ाई करेंगे?
हाँ, डबल शिफ्ट डबल शिफ्ट में पढ़ाई होगी,
Fifty fifty percent.
Fifty percent.
तो अच्छी खबर यह है कि स्कूल खुल रहे हैं और बच्चे भी आ रहे हैं, बच्चों में उत्साह है। इसके साथ ही बच्चों के साथ गुरुजनों में भी उत्साह है, क्योंकि पिछले पाँच महीने की बात छोड़ दीजिए, कोरोना की पहली लहर पर आते हैं तो तभी से फरवरी दो हज़ार बीस से ही स्कूलों में बच्चों का आना जाना बंद था। फिर थोड़े दिनों के लिए स्कूल खुले, लेकिन वो बात नहीं आ पाई। अब जब कोरोना की लहर का पीक गुजर चुका है, तब बच्चे एक बार फिर यहाँ स्कूलों में रौनक बढ़ी है और उम्मीद यही की जा रही है कि जो तीसरी लहर की बात की जा रही है वो ना आए, क्योंकि तब तक भारत में बहुत कुछ बदला है। भारत आत्मनिर्भर हुआ है, वैक्सीन के मामले में भी भारत आत्मनिर्भर हुआ है, हमारे जो ऑक्सीजन की किल्लत थी उसके मामले में भी, और आगरा में भी ये व्यवस्थाएं लगभग माकूल ही हैं। नगर निगम इंटर कॉलेज से अपने साथी इकबाल के साथ विजय बघेल, Sea News Agra.